आपके बुक का ही क्वेश्चन है, क्वेश्चन 14, पी क्यू आर और एस, चार पार्टनर है, रेशो पाँच तीन एक एक, five S two three S two one. Doubt session है ये आपका। On first Jan 2021 S retire from firm, S retire हो रहा है ये, इसने डिसाइड किया कि हम क्या हो जाएंगे, रिटायर होंगे। आगे कहता है एस शेयर ऑफ गुडविल, ध्यान देना यहां पे गुडविल इसी का दे रहा है, ये एस का शेयर गुडविल है, ये फर्म का नहीं है। S shares of goodwill 420, यानी इसका हिस्सा जो गुडविल का है वो 420 है, मतलब सारा जो 420 है इसी को ही मिलना है। अच्छा फर्म भी है, sorry S shares of goodwill S, अच्छा मैंने गलत पढ़ लिया, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने गलत पढ़ लिया, चिंता मत करो ज्यादा। क्वेश्चन में क्या कहता है, S retirement goodwill of the firm, तो फर्म का मतलब इन चारों का गुडविल, और जो गुडविल है 420 है। भाई अभी भी देखो पीछे से आवाज आ रही है बातें करने की, आप यहां देख लो, जो बच्चा बोल रहा है वही बातें कर रहा है, ठीक है। तो ध्यान रहे कि आप सीधा कॉन्सेप्ट देखें पहले। आगे कहता है ये न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो 433, आपका न्यू पीएसआर दे दिया है यहां पे 433, यानी आपको न्यू पीएसआर लिख दिया मैंने four is to three is to three. तो सबसे पहले ये 433 किस किस का है, ये है पी का और क्यू का और आर का, तीन पार्टनर का है 4 3 3। अब जब कभी भी आपको न्यू रेशो दे देना तो आपको गेनिंग रेशो निकालना ही पड़ेगा। अब सर गेनिंग रेशो कैसे निकालते हैं, फॉर्मूला सिंपल है, gaining ratio is equal to new ratio minus में ओल्ड रेशो। यहां निकाल लेते हैं गेनिंग रेशो, या यहीं पे निकाल लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हम निकालेंगे पी का, क्यू का एंड are का, तीन ही पार्टनर तो हैं। पी का न्यू रेशो है हमारा फोर बाय चार तीन सात और तीन दस, चार बटे दस, और थ्री बाय टेन और थ्री बाय टेन। ध्यान दीजिए बस यहां बोर्ड पे ज्यादा कुछ। इसके बाद ये आएगा फाइव बाय फिर से पांच तीन आठ और नौ दस, पूरे दस आएगा। कुछ बच्चे गलती कर रहे थे, दोबारा रिपीट कर देता हूं कि वो सोच रहे थे ये रिटायर हो गया तो इसी को कंसीडर कर लेते हैं, जिसकी वजह से आंसर गलत आ रहा था। आपको पूरा ही लेना है ओल्ड में।
माइनस कर देंगे हम फिर से आगे थ्री बाय और अगेन माइनस वन बाय टेन। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। दस है यहाँ पे और सबके नीचे दस है तो बड़ा सिंपल तरीके से सॉल्व हो रहा है ये। यहाँ पे आ रहा है हमारा माइनस वन बाय टेन, यहाँ पे आ रहा है जीरो बाय टेन और यहाँ पे आ रहा है टू बाय, तो इसका मतलब है जो पॉजिटिव में आ रहा है ना वो गेन कर रहा है और जो नेगेटिव में आ रहा है वो सेक्रीफाइस कर रहा है। तो इसका मतलब वेरी क्लियर है कि जो ये पार्टनर है ना हमारा, ये पार्टनर सेक्रीफाइस कर रहा है। सर सेक्रीफाइस करने का मतलब क्या हुआ कि एक पार्टनर चला गया, जब तक पार्टनर था तो मेरे हिस्से में ज्यादा आता था ना, लेकिन एक पार्टनर चला भी गया और पार्टनर के जाने के बाद मेरा हिस्सा बढ़ने की जगह पे और कम मिलने लग गया मेरे को, वो कुछ न्यू रेशियो के हिसाब से। तो इस सिचुएशन में अब गुडविल का पैसा यहाँ दो लोगों को गुडविल की, मतलब गुडविल जो है प्रीमियम वो दो लोगों को मिलने वाला है। एक हम इसको भेजते थे कि भाई अपना गुडविल ले जाओ, गुडविल की तो एंट्री कर रहे हैं, अब इसके साथ साथ इसको भी बोलेंगे तुम भी गुडविल ले जाओ, यानी अब यहाँ दो पार्टनर को गुडविल दिया जाएगा। तो जिसको गुडविल दिया जाएगा उसका अकाउंट क्या होना चाहिए बताइए? क्रेडिट कर देंगे। और जो रिस्पॉन्सिबल है देने के लिए उसका अकाउंट क्या होना चाहिए? तो यहाँ पे देखो तो एक ये वाला जो पार्टनर है ना क्यू, तो ये क्यू पार्टनर ने तो बोला कि मुझे तो कोई मतलब ही नहीं है कौन आ रहा है कौन जा रहा है, मैंने कोई ना फायदा उठाया, पहले भी मेरा तीन बटे दस था अब भी तीन बटे, मेरे से तो कोई उम्मीद ना करे कि मैं दूँगा। तो सबसे ज्यादा बेनिफिट किसने उठाया यहाँ पे? आर दोनों को देगा। किसको देगा? पी को भी देगा और एस को भी देगा। तो पहले ये कॉन्सेप्ट समझो। तो एंट्री क्या जनरेट होगा यहाँ पे? Entry R debit to P का अकाउंट, आर डेबिट हो जाएगा और टू, सॉरी दो क्रेडिट होगा, पी और एस। अब सबसे पहले गुडविल निकाल लेते हैं जी। सर गुडविल कैसे निकाले? गुडविल की अगर मैं बात करूँ तो पहले मुझे निकालना पड़ेगा एस का शेयर, एस का शेयर, तो एस का शेयर 420 मल्टीप्लाई बाय 110 यानी बयालीस हजार। कोई दिक्कत? इसके बाद अगली बात करें हम तो किसका शेयर निकालें? पी का। पी का भी तो पता होना चाहिए। तो पी कितना गेन कर रहा है? तो P sorry sacrifice, sacrifice 420 इनटू में सेक्रीफाइस ये कर रहा है वन बाई टेन, तो माइनस का कोई लॉजिक नहीं है। तो माइनस का सिर्फ पता है मतलब क्या होता है, बस इतना सा मतलब होता है कि ये पता चल गया सेक्रीफाइस है। बाकी गुडविल निकालने में ऐसा मत सोचना कि वो भी माइनस में ही आएगा, ठीक है ना, बस वो निकालने के लिए। तो ये बयालीस हजार यानी बयालीस बयालीस हजार का हिसाब बना है। तो जनरल एंट्री क्या ड्रॉ होने वाला है हमारा, सारा का सारा आर के ऊपर बर्डन आएगा। तो आर का कैपिटल टू पी का कैपिटल और टू एस का कैपिटल। तो आर का कैपिटल कितने हो जाएंगे, दोनों को जोड़ देंगे 84, क्योंकि ये है 42 और 42। बीइंग क्या लिखा जाएगा, premium given to P and S, ठीक है ना। मैं इसी क्वेश्चन में एक कॉन्सेप्ट ऐड ऑन कर रहा हूं, ठीक है ना। सपोज करो फर्म का गुडविल नहीं होता, सपोज करते हैं फर्म का गुडविल नहीं होता, हमें गुडविल जो गिवन होता ना एक्स्ट्रा, मैं लिख देता हूं एक्स्ट्रा। सपोज करो मैं कहता कि जो पार्टनर रिटायर हुआ है एस का शेयर जो प्रीमियम है वो सपोज करो टेन थाउजेंड है, एस का शेयर प्रीमियम टेन थाउजेंड। अब यहां पे फर्म का तो प्रीमियम है नहीं, किसका प्रीमियम है, एस का है। यहां पे अब पी का निकालना चैलेंजिंग भरा हो गया। पी का पहले देखो एस का शेयर है तो मेरे को, मुझे पहले सबसे पहले जो मैंने यहां निकाला एस शेयर्स ऑफ प्रीमियम, क्योंकि भाई मुझे एस का नहीं पता था। क्या मैं अब एस शेयर्स ऑफ प्रीमियम निकालूंगा? नहीं निकालूंगा। क्यों नहीं निकालेंगे भाई, दे रखा है पहले से ही, है ना। अब चैलेंजिंग क्या है, हमें निकालना है पी का शेयर जो उसने सेक्रीफाइस किया है, पी का शेयर जो उसने सेक्रीफाइस किया, तो पी का शेयर कैसे निकालें? वहां पे तो फर्म का पता था और फर्म का पता था तो हमने निकाल लिया, यहां तो फर्म का पता, तो पहले हमें पी का शेयर्स नहीं निकाल सकते, पहले हमें निकालना पड़ेगा फर्म का share, firm shares of premium. कैसे निकालेंगे? दस हजार रुपए भाई तेरा ऐसे है ना, और तेरा रेशो था एक बटा दस, तो हम करेंगे दस बटे में रेशो रिवर्स किया, ये क्या आ गया फर्म का। तो हम कॉन्सेप्ट को ज्यादा ना खींचे तो हम फर्म शेयर्स की जगह पे मैं सीधा ही निकाल सकता हूं पी का शेयर, और यहीं पे लगे हाथ मैं एक बटा दस कर दूंगा। ये तो आ गया फर्म का, और फर्म के शेयर्स को मल्टीप्लाई करना है जितना पार्टनर ये सेक्रीफाइस कर रहा है, वन बाई टेन से मल्टीप्लाई कर दिया। ऐसा मत समझना इसी को दस बटा एक उल्टा इसी को सीधा कर दो, ये मत समझ लेना, ठीक है ना। तो ये तो है किसका, ये है हमारा पी का। और ये था हमारा फर्म का निकालने के लिए। तो ये पूरा हिस्सा जो निकाला है ना मैंने, ये फर्म का गुडविल एक स्टेप मैंने यहाँ पे खत्म करा है। तो एक्स्ट्रा बातें बता रहा हूँ। तो ऐसे सिचुएशन में ऐसे हम निकाल लेते, जो कि इसका भी अल्टीमेटली दस हजार आता और दस दस हजार रुपए और बीस हजार रुपए डेबिट कर देते, ठीक है ना। तो दोनों तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो मे बी आपका एक और क्वेश्चन होगा, उसमें शायद वो प्रीमियम हो, मैं देख लेता हूं एक बार, इसमें डाउट है तो बताइए। क्वेश्चन नंबर शायद अठारह है, अठारह में क्या देता है, goodwill appear in the books. अच्छा, एक goodwill appear in the books भी दे रखा है, अपीयर इन द बुक्स, और एक और कॉन्सेप्ट ऐड कर देते हैं इसमें, पूरा कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएगा ज्यादा से ज्यादा। अगर मान लो क्वेश्चन में कहता कि फर्म का पहले से अपीयर इन द बुक्स है, अपीयर इन द बुक्स का मतलब पुराने फर्म के अंदर पहले से गुडविल है। एएस ट्वेंटी सिक्स क्या कहता है कि गुडविल मत रखना फर्म बैलेंस शीट में, और पहले से अपीयर इन द बुक्स का मतलब है बैलेंस शीट में दिखा रखा है, गलत है ना ये, तो बैलेंस शीट से हटाओ। और बैलेंस शीट में कहां दिखा रखा है आपने, एसेट साइड में। अब एसेट साइड में जब गुडविल दिखा रखा है उसे हटाना पड़ेगा, यानी जीरो करो, तो एसेट साइड डेबिट होता है हमेशा। एसेट साइड क्या होता है हमारा, डेबिट होता है। जब एसेट साइड हमारा डेबिट है तो हमें क्या करना पड़ेगा, क्रेडिट। तो इसकी एंट्री करेंगे टू गुडविल, ठीक है। अब टू गुडविल करने के बाद राइट ऑफ जब करेंगे ना, सभी पार्टनर में करेंगे, बोलेंगे कि ये जो गुडविल होगा ना ऑलरेडी अपीयर। अब बात बताइए मुझे, ऑलरेडी अपीयर का मतलब पहले से चला आ रहा है ये, तो पहले से चारों पार्टनर थे, सारे पार्टनर थे, तो ये सारे पार्टनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, सारे पार्टनर ने मिलके ये गलती कर रखा था, एएस ट्वेंटी सिक्स को वॉयलेट किया हुआ था, तो सभी पार्टनर अपने कैपिटल को कम करेंगे। अगर मेरे वाले एग्जाम्पल में पी है, क्यू है, आर है और एस है, तो सभी करेंगे। किस रेशो में करेंगे ये, ओल्ड रेशो। समझ में आई बात आपको? कोई डाउट बताइए। अपीयर है ऑलरेडी, उसको राइट ऑफ करना पड़ेगा। दो गुडविल, कुछ बच्चे बोल रहे थे दो गुडविल भी दे रखा है, तो इस क्वेश्चन में, इस कॉन्सेप्ट में जो मैंने बताया, आपको सारे पॉइंट्स मेरे हिसाब से क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। अब फटाफट से आप इसको क्या करिए, एक बार नोट कर लीजिए, और फिर हम आगे जो भी डाउट है वो भी टू बी कंटिन्यू लेंगे आगे डाउट।
इसमें फिर जो भी है ये एटी फोर वाला है ये।